ब्रिंदावन की पावंधरा से आप सभी का स्वागत और अभिनंदन करता हूं बड़े हिस्व भागे का विशा है कि आज हम सब के बीच में अपना मुल्यवान समय परमपुज्य विजे कोसल जी महराज अपना निकाले हैं समय आएए उनका स्वागत और अभिनंदन करते हैं महराज जी प्रणाम करता हूं महराज जी से आज धेर सारे सवालों का जवाब जानेंगे तो सबसे पहला सवाल हम महराज जी से जानते हैं कि माराश्य जी गुरू की भूमिका क्या है और जीवन में गुरू की उपयोगिता क्या है क्या गुरू भगवान है दिखिए गुरू की महिमा गुरू की उपयोगता गुरू की आवश्यक्ता सभी क्षेत्रों में है पेट भरने के लिए भी लगभग 15-16 वर्ष किसी समय बैटरे की आवशक्ता होगी कोई कोई मारक दर्ख चाहिए कोई कोई रास्ता दिखाने वाला चाहिए जिस छेत्र में भी आपको जाना है उसी क्षेत्र का गुरू चाहिए शिक्षा के छेत्र में जाना है शिक्षा का गुरू चाहिए टेकनिकल छेत्र में जाना है तो ट धर्म के ख्षेत्र में आध्यात्मे के ख्षेत्र में भक्ती के ख्षेत्र में गुरू बहुत आवश्यक है गुरू मार्ग देता है गुरू मार्ग दर्शन भी देता है और गुरू सबसे बड़ा काम करता है कि संकट जब आता है तो उसमें वो सहारा देता है उसमें वो उत् किसी आचारे ने बहुत कम शब्दों में एक अच्छी बात कही है उन्होंने कहा है जिसका कोई गुरू नहीं उसका जीवन शुरू नहीं जीवन का शुभारम किसी गुरू के मार्ग दर्शन से ही होता है तो मैं समस्ता हूं कि गुरू की आवश्यक्ता को ना कारा जा सकता है ना कम किया जा सकता है लेकिन एक बड़ी समस्या है हमारा से जी कि लोग गुरू का चुनाव कैसे करें देखे गुरू का चुनाव नहीं होता आध्यातनी अच्छे तरह में अगर बात करें गुरू का चुनाव नहीं होता गुरू खोजे भी नहीं जाते गुरु बनाए भी नहीं जाते हैं जो बनाई जाती है चीज वो कृत्रिम होती है वो अपोर्ण होती है गुरु होते हैं गुरु होते हैं गुरु का दर्शन किया जाता है शर्धा की दरश्टी से जिग्यासा के भाव से जैसे प्यासा पानी खोज लेता है ऐसे गुरू की वे एक प्यास होती है वो गुरू को खोज लेती है गुरू को ढूंड लेती है अब एक प्रशना आता है कि कैसे माने कि ये ही गुरू है इनी को ही बनाना चाहिए चुकि इस दिशा में कई बार धोके भी हुए हैं धोके भी हो रहे हैं फिर अन्यक परकार की टिपटी का टिपणियां भी गुरुओं पर होने लगी है जिसके पास बैठकर मनशांत होने लगे जिसके पास बैठते ही बिना बोले हमारे परशनों के समाधान होने लगे हम कई समस्यां सोचकर गए थे लिकिन वो वारता में बिना हमारे कहें समस्याहों का समाधन मिलने लगे जिन کے पास बैठकर मन पवित्तय का अनुभव करने लगे जिन के पास बैठकर यह विश्वास जगने लगे कि अगर इनकी क्रपा हो जाय तो मुझे भी भगवत मार्ग मिल सकता है जिनके पास बैठकर अपना सब कुछ उगलने की इक्षाफ होने लगे जिनके पास बैठकर भगवत भजन की प्रेरणा होने लगे और दुरगुर छोड़ने का संकल्प जगने लगे मैं समस्ताओं उन्हीं चरणों का आश्रे ले लेना चाहिए फिर वो कितने पड़ेले के एं कितने शिक्षित नहीं योगग है कितने गुणवान हैं किस जाती हैं किस लिंग के हैं 네 इसमें न जाकर यह अगर संकेत अपने मनें आते हैं तो फिर उनिका मार्ग दर्शन लेना चाहिए वह हितकर होगा ये तो गुरू की बात होगी महराशी जी, अगर सिस्य की बात करें, तो सिस्य के कर्तबे क्या होने चाहिए, उनकी भूमिका किस तरीके से आप देखते हैं? शिस्य का एक ही कर्तबे है और एक ही भूमिका है कि वो समर्पित हो जाएं, अगर हम अपनी बुद्धी की योगिता से पहले गुरू को ठोक बजा कर देखेंगे, कोई कहावत भी कहता है कि दो रुपे का घड़ा खरीदा जाता है तो बीस बार बजा कर देखा जाता है, जिस के साथ चलना है तो उसको तो बहुत ठोक बजा कर देखना चाहिए, यह कहावत गलत है, घड़ा यह जड़ है, घड़ा बजा कर देखा जा सकता है, चटका तो नहीं है, गुरू चेतन्य है, और चेतन्य की परिक्षा कोई बुद्धी नहीं ले सकती है, चेतन्य की करके समर्पित हो जाए जहां ले चलोगे वही में चलूँगा जहां नात रखलोगे वही में रहूँगा किसी परकार का क्या क्यों कैसे ये प्रशन न उठे तो वो पूर्ण भूमका का शिश बना जाता है और उसी के ऊपर करपा होती है गुरू की कृपा ऐसे हिस्षिश पर होगी अगर धर्म और अध्यात्म की बात करें महरासे जी तो ये धर्म और अध्यात्म दोनों एक हैं या अलग-अलग हैं वरिणन करेंगे तो दोनों अलग-अलग दिखाई देंगे लेकिन अगर अंदर से देखेंगे तो दोनों एक ही दिखाई देते हैं जैसे जल और जल की धारा समुद्र और समुद्र की हिलो रहे देखने में कई बार अलग अलग दिखाई देती हैं लेकिन अंतर से वो दोनों एक होती है धर्म कहते हैं कर्तव्य को धारण, जो करतब भी धारण किये जाते हैं, मनुष्य जीवन के जो जो करतब भी हैं, उनको धारण करना जो धारण करने योग हैं, चाहे उनको नियम कहिए, करतब भी कहिए, ड्यूटी कहिए, उस सब धर्म की परिभाशा में आते हैं, धर्म की परिभाशा को हमने केवल पैदा हो गई भ्रह्म निर्माड हो गए आध्यात्म कहते हैं उस आत्मा को उस मन को उस आचरन को जो इश्वर की और चलने की प्रेरणा देता है जिश्वर सक्षात्कार की और जो चलने की प्रिक्षा रखता है वह आचरण वह क्रिया वह कलाप हमारा आध्यत्म की स्रेड़ी में आता है और जो जीवन को शांती सोक आनंद प्रदान करें उन करतव्यों को हम धर्म कहते हैं उनके पालन करने से जीवन शुकमे व्य तेट होता है ऊपर से तोनों अलग अलग दिखाई देते हैं अंदर से दोनों एक हैं चुटा रव का पालन करोगे साचरण का पालन करोगे तो भगवान की ओर की जो दिशा होगी वोभी सरण हो जाएगी दोनों एक ही है अलग है यानी किदहर्म करते हुए अध्यात्म की और जा सकते हैं हमारा सीजी धर्म हमारे जीवन के करतव्य का पालन है और अध्यात्म उसका परड़ाम है भक्तिमार्ग ज्यानमार्ग कर्ममार्ग और योगमार्ग यह क्या है हमारा सीजी दिखिए यह उपासना के तीन मार्ग है ज्यानमार्ग ज्ञान कहते हैं कि साधना से, सैयम से, प्राणायाम से, एकागरता से आत्मा को परमात्मा की और विक्सित करना उठाना, आत्मा और परमात्मा को एक रूप कर देना ये ज्ञान मारग है। का निर्वहन करते जाना, ग्रहष तार्शम का पारण करते जाना, जो जो जिसके कर्तव हैं, पुत्र का कुछ कर्तव है, पिता का कुछ कर्तव है, भाई का कुछ कर्तव है, पति का कुछ कर्तव है, पतनी का कुछ कर्तव है, सेवक का कुछ है, स्वामी का कुछ है, ये अपने अपने कर्मों का धर्म के संरक्षण में निर्वहन करते जाना और फिर उसी में भगवत सुमिरण रखना कि मुझे अंतिम यात्रा भगवान के श्री चरुणों तक पहुचानी है ये कर्ममार्ग है प्रामार्णिक जीवन चीला अपने सभी कर्मों को पूर्ण प्रामार्णिक तासे निर्वन करना हरी का सुमिरण करते जाना ये कर्ममार्ग आपको ईश्र तक दे जाएगा तीसरा है भक्ती का मार्ग भक्ती का मार्ग कहते हैं कि केवल सर्वस हमारा इशर है हम जो कुछ करेंगे भक्ती कहते हैं समर्पित हो जाने को भक्ती कहते हैं भगवान में विलीन हो जाने को भगवान में समर्पित हो जाने को भगवान में गुल जाने को भगवान में विले हो जाने को भगवान में समा जाने को हम भगवान में समा जा और भगवान को अपने में समा लें तो हमारे जीवन की हर क्रिया की दिशा भगवान होगी वो हम जो कुछ करेंगे खेती भी कर रहे है तो भी भगवान के लिए है व्यवपार करते हैं तो भी भगवान के लिए है सर्विस करते हैं तो भी भगवान के लिए हमारी हर क्रिया भगवान को प्रसंद कर रही है कि नहीं कर रही यही चेतना भगती है हमारा हर कर्म हर क्रिया भगवान को प्रसंद आगर प्रदान कर रही है तो वो भगवत समर्पित जीवन माना जाता है और वही भक्ती है ये थोड़ी रसीली है ये थोड़ी सरस है ये थोड़ी सरल पड़ती है इसमें श्रम कम है इसमें थोड़ा आनंद जादा है इसलिए लोग भक्ती के मारग को पसंद करते हैं गा कर नाच कर रो कर पुकार रिजहा कर ये सम्मार्ण भॉक्ति के मार घञे वक्ती का केवल एक य fid up आर्थि के ये प्रकारे भघवान के चरणों में विलीन हो जाना सबर्पित हो जाना भगवान में डूब जाना भक्त का आर्थ है जो एक्षण भी भगवान से विभक्त नहीं है उसकी हर क्रिया भगवान को प्रसंद करने के लिए होती है यहीं अगर इन तीन मारगों के अलावा अगर संप्रदाय की बात करें महरासी जी तो संप्रदाय किसे कहते हैं और वैसलों में कौन-कौन से हैं अलग-अलग जो संप्रदाय कहते हैं कि हमारे पूर्व संप्रदाय के द्वारा सम्यक रीटी से प्रदान किया गया ज्यान जो परंपरा से आगे तक जाता है उसको संप्रदाय कहते हैं आज इसका रूप माराश जी अलग- आज क्या है कि हर चीज़ पर राजनिती हाभी है और राजनितिक चश्मे से ही सामपरदाएक, सामपरदाएक, सामपरदाएक कारत केवल अगर संपरदाए शब्द आप बोलेंगे तो केवल आपके ध्यान में हिंदू और मुसलमान आ जाएगे तो ये इसमें मैं कुछ कहना ही पाऊंगा क्योंकि ये काल का प्रभाव है इस समय और मेरे बोलने से उसमें कोई परवरतर भी नहीं आने वाला है लेकिस संपरदाय शब्द बहुत शुद्ध सब्द है शास्त्रिय शब्द है प्रामानिक शब्द है हमारे आचारियों के द्वारा सम्यक गती से सम्यक प्रकार से प्रदान किया गया ज्यान ये संपरदाय है उसको जो पानन करते हैं वो संपरदायक माने जाते हैं उस रामानंदा चार रहे वेशदाव बने वह महापुरू का गोड़िया संप्रदाय चार संप्रदाय जिनको बोलते हैं यहार्द जो जो धार अच्छी लगती है जो घाट अच्छा लगता उस परिश्णान करता है गुटा तो गंगा का σου सबकर गाट अलग हो सकते हैं लिकित गंगा के ही वो गाट है इसलिए इनको यह भावसे ने को बहुत उच्छ भाव से देख देख से परिवार में रहते सामान व्रती महराशीजी भक्ति कैसे करें भक्ति और परिवार संचालन ये अलग अलग नहीं है जिस परिवार में हम हैं उस परिवार के प्रतेक सदस्य के प्रती हमारे मन में समवेदन भाव चाहिए प्रेम का भाव चाहिए शद्धा का भाव चाहिए दूसरे को सुख देने की कामना का भाव चाहिए कि मैं दूसरे क को अधिक्तम कैसे सुख दे सकता हूं तो आप जिस इस्तर पर हैं आप उसी इस तर से इन नियमों का पालन करिए हम बेटे हैं तो पिता को सुख कैसे दे सकते हैं मा को कैसे सुख दे सकते हैं भाई को कैसे सुख दे सकते हैं हम पिता हैं तो सारे परिवार के छोटे बड़ी सब को सुख प्रदान करना, सब के प्रती सम्वेदन शील रहना, सब के दुख में दुख की अलभूती करना और सब के सुख में प्रसन्था व्यक्त करना यही परिवार संचालन का सर्व स्रेष्ट सूत्र है. हम अपने दुख का रोना रोते हैं और दूसरे के सुख से इर्शा करते हैं, चाए परिवार हो, चाए समाज हो, फिर उसमें कल्य होती है, वो समाज और परिवार तूटता है. तो दूसरे के सुख में सुखी होना और दूसरे के दुखी में सम्मेदना रखना दुखी होना ये परिवार को भी जोडता है और ये समाज को भी जोडता है अगर इसी से मिलता जुलता है महराशेजी ग्रिहष्त जीवन में धर्म सास्त्र की अगर भूमिका देखे तो इसको आप किस रूप में देखते हैं देखे मेरे प्रार्मन में आपसे ने वेदन किया था कि धर्म तो करतवी के रूप में हम अपने अधिकार की बात तो बहुत करते हैं और आजकल सरकारों के द्वारा भी नायलों के द्वारा भी अधिकार को ज़्यादा परश्रे दिया जा रहा है इनका ये अधिकार है इनका ये अधिकार है अधिकार ने इनका ये कर्तव्य है इनका ये कर्तव भी है इनका ये कर्तव है आप कर्तव भी बोध जगाईए और जो कर्तव का पालन पूर्ण करता है वो अधिकार प्राप्त करने का अधिकारी हो जाता है बिना कर्तव भी पालन किये अगर आप अधिकार मांगेंगे इससे तनाव होगा परिवार तूटेगा समाज तूटेगा मेरा जो कर्तब है मैं प्रामणकता से पालन करूँ अधिकार तो मुझे अपने आप मिलेगा कर्तब बोध कराना जरूरी है मारा सिद्धिन कर्तब बोध कराना ये समाज का विदायत तो है परिवार का विदायत तो है सरकार का विदायत तो है निया एलाग के विदायत तो है सब का दायत तो है दुरभागी से इस दायत का निर्वहन चारो संस्थाओं में से कोई नहीं कर रहा है केवल अधिकार भाव जगाए जा रहे है करतब भी बोध नहीं जगाए जा रहा है तनाओ की जड़ है महराशी जी वो यहीं है। करथभी करता है ओ कभी अधिकार के लिए मांग नहीं करता ही जो करता भी नहीं करता ओर अधिकारों के लिए धरने देता है। इसवी अगर साधक और साधू और संत्त में अंतर करे अ throwing महराशी जी तो कैसे अंतर है देखिए शब बड़े साधक कहते हैं जो साधना का प्रैतन कर रहा है जो सद रहा है सदने के मार्ग पर चल रहा है आचरन से व्यभार से जीवन जीने की शैली से खान पान से वानी से बोली से दरश्टी से हाव हाव से व्यभार से ये जो क्रियाएं हैं ये सद कर चलना संयम में चलना इन सब क्रिया साधु वो है जो सद गया है अब कोई गर्मी जाड़ा उसको प्रभावित नहीं कर सकता माने समाज की प्रशंसा से वह फूलता नहीं है और समाज की आलोचना से वह सुकुडता नहीं है प्रशंसा से वह नाचता नहीं है और आलोचना से रोता नहीं है जो सद गया है अब उसको कोई बाहरी परिस्थती हिला नहीं सकती जाई विद राखे राम ताही विद रही ये साधु है दूसरे साधु कहते हैं जो व्यत्ती से वस्तु से और विशे से प्रभावित नहीं होता है उस साधु है संत ये एक सुभाव होता है सरल सुभाव है, शील भरा सुभाव है मधुर सुभाव है, सत्यवादी सुभाव है दयावान सुभाव है, करुनावान सुभाव है प्रेम से भरा हुआ सुभाव है मुस्करा कर जीना सुभाव है सब को सहरा देना सुभाव है सबको उत्साह देना सभाव है किसी गिरे को उठाने वाला सभाव है ये सब संत सभाव में आते हैं इसके लिए कोई वेश नहीं होता कोई तिलक नहीं होता